बिटकॉइन के चार्ट को अगर आप ध्यान से देखोगे तो बहुत हाई चांसेस देखते हैं कि शॉर्ट टर्म में एक पंप हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा। देन उसके बाद हाई प्रोबेबिलिटी रहेगी कि एक रिजेक्शन के बाद एक बड़ा क्रैश हमें यहाँ पे देखने को मिल जाए। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ, क्या रीजन है इसके पीछे और किस तरीके से इसका हमें फायदा उठाना है, इससे प्रॉफिट बनाना है, वो आज की इस वीडियो के अंदर हम डिटेल में समझेंगे। साथ ही यहाँ पे बहुत सारे ऑल्ट कॉइन्स का चार्ट और यहाँ पे जो एनालिसिस है वो मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर करूंगा, तो लास्ट तक वीडियो के अंदर बने रहेगा। साथ ही लाइक शेयर सब्सक्राइब वीडियो कर दिए, बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गुड इवनिंग एवरीवन, होपफुली आप सभी लोग अच्छे होंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बात करते हैं यहाँ पे बिटकॉइन के बारे में कि बेसिकली हो क्या रहा चार्ट के अंदर। अब कल की वीडियो अगर आपको याद हो या फिर अगर आप टेलीग्राम के ऊपर ज्वाइन हो गए तो कल मैंने आपको बताया था कि एक एक्सपेक्टेड मूव जो रहेगा वो ये रहेगा कि बिटकॉइन का जो ये एरिया है, जो हमारे पास twenty three thousand eight hundred twenty dollar का एरिया है, यहाँ से प्राइस सपोर्ट लेता हुआ देखेगा। देन उसके बाद एक अपसाइड आएगा। एंड अगर आप चार्ट को ध्यान से देखोगे कुछ उस टाइप का ही मूवमेंट हमें यहाँ पे देखने को मिला है। अगर मैं उसको थोड़ा सा ऊपर कर दूँ, आप देख सकते हो यहाँ पे टेलीग्राम के ऊपर भी चीज़ मैंने आपसे शेयर करी थी। बहुत हाई चांसेस है कि स्टॉकास्टिक आरएसआई अगर नीचे से क्रॉस ओवर होती है तो हम यहाँ पे बाय कर सकते हैं सपोर्ट एरिया पे। देन आप देख ही सकते हो वही चीज़ यहाँ पे हुई, यहाँ पे आपको मौका मिला था बाइंग का, इस कैंडल के बाद आप बाय कर सकते थे ग्रीन कैंडल के बाद, और यहाँ पे अच्छा खासा पंप हमें देखने को मिल चुका है। अगर आपने बाय करा था या फिर लॉन्ग लिया था इस लेवल पे तो आपका जो टारगेट रहेगा वो सिंपल सा twenty five thousand two hundred fifty dollar का यहाँ पे होना चाहिए। नॉर्मल सा टारगेट है, कोई बड़ा टारगेट यहाँ पे नहीं है। अब मैं क्यों बोल रहा हूँ यहाँ पे डंप के बारे में, वो आपको मैं समझाता हूँ। पहली चीज़, अगर आप यहाँ पे बिटकॉइन का डेली चार्ट देखोगे, यहाँ पे जो ये कैंडल बनी है ये बेयरिश कैंडल है, क्योंकि इतनी ज़्यादा बड़ी विक आई है ऊपर की साइड, और उसके बाद फिर प्राइस ने यहाँ पे रेजिस्टेंस को तोड़ा नहीं, उसके नीचे क्लोजिंग यहाँ पे कैंडल कर दी। उसके अलावा अगर आप दूसरी चीज़ देखोगे तो स्टोकास्टिक आरएसआई जो है वो यहाँ पे ऊपर से क्रॉस ओवर कर चुका है डेली चार्ट के अंदर, यानी कि दिखा रहा है कि दो तीन दिन के अंदर एक डंप हमें देखने को मिल सकता है। कितना बड़ा वो अभी कुछ यहाँ पे एक्सपेक्टेड नहीं है। उसके अलावा अगर आप बॉलिंजर बैंड भी लगाओगे तो ऊपर वाला जो बैंड होता है वहां पे प्राइस है, जो कि दिखा रहा है कि यहाँ पे बाय करना रिस्की है, अगर डेली चार्ट के हिसाब से बाय करने आप जा रहे हो तो। एक चीज़ और मैं आपके साथ यहाँ शेयर करना चाहूँगा, अगर आप यहाँ पे D X Y dollar index जो होता है उसको यहाँ पे देखोगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, यहाँ पे तो रिप्ले हटा के अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो आपको देखने को मिल जाएगा कि ये क्रॉसओवर यहाँ पे नीचे से कर चुका है, जो कि एक बुलिश इंडिकेशन होता है। साथ ही साथ इस समय पे एक सपोर्ट लेवल के ऊपर यहाँ पे डॉलर इंडेक्स है, जब ये ऊपर जाता है तो बिटकॉइन के अंदर बेसिकली हमें क्रैश देखने को मिलता है। जनरली जो चीज़ होती है वो यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ, और जब ये नीचे गिरता है तो जनरली हमें बिटकॉइन के अंदर पंप देखने को मिल जाता है। तो ये चीज़ है जो आपस में मैच करनी है। साथ ही साथ बिटकॉइन का एक काफ़ी बड़ा इनफ्लो भी यहाँ पे आया है, जो कि बारह तेरह तारीख में आया है, एंड जिसके हिसाब से अभी शायद उतना बड़ा क्रैश हमें देखने को नहीं मिला। ये इनफ्लो काफ़ी बड़ा है, अगर आप यहाँ पे ईयरली चार्ट भी देखोगे यहाँ पे तो आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे काफ़ी बड़ी बड़ी आपको कैंडल्स देखने को मिलेंगी, जो दिखाता है ये अच्छा खासा इनफ्लो आया है बिटकॉइन का, बिटकॉइन एक्सचेंजेस पे आए हैं बेसिकली। उसके अलावा जो न्यूज़ है इस समय पर मार्केट के अंदर, जो बेसिकली यूएस की तरफ से आ रही है, जहाँ पे बैंक्स एक के बाद एक क्रैश कर रहे हैं, वो भी काफ़ी नेगेटिव है। देन उसके बाद फिर यहाँ पे सीपीआई डाटा जो एक्सपेक्टेशन थी उसके हिसाब से यहाँ पे आया है, तो हायर चांसेस दिख रहा है कि जैसा लोन एक्सपेक्ट कर लिया था, कि जैसे बैंक क्रैश होते हैं लोन एक्सपेक्ट कर लिया था, कि इंटरेस्ट रेट इस बार नहीं बढ़ा जाएगा। लेकिन जिस हिसाब से सीपीआई डाटा आया वो सिक्स परसेंट आया, ना ज़्यादा कम आया ना ज़्यादा ज़्यादा आया, ऑलमोस्ट जितना एक्सपेक्टेड था उतना आया। तो हो सकता है शायद फिफ्टी बीपीएस तो नहीं बढ़ेगा जहाँ तक एक्सपेक्टेशन है, लेकिन शायद ट्वेंटी फाइव बीपीएस के हिसाब से बढ़ा दे इंटरेस्ट रेट, और लोगों की एक्सपेक्टेशन हो चुकी है कि बिल्कुल बढ़ेगा ही नहीं। तो अगर ट्वेंटी फाइव बीपीएस भी बढ़ गया यहाँ पे, जो कि बाईस तेईस तारीख में बेसिकली मीटिंग होनी है उसके अंदर, तो यहाँ पे आपको एक क्रैश देखने को मिल सकता है या फिर साइडवेज मूवमेंट देखने को मिल सकता है। ये एक्सपेक्टेशन साइम मार्केट से चल रही है। तो ऐसे टाइम पे हम बेसिकली क्या कर सकते हैं, क्या प्रॉफिट बना सकते हैं, नहीं बना सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि मार्केट हंड्रेड परसेंट नीचे करेगी, लेकिन मेन क्वेश्चन ये आता है कि प्रॉफिट कैसे बनाना है, ट्रेड क्या करनी है। तो दो सिंपल ट्रेड मैं आपको बता रहा हूँ जो कि हेड ट्रेडिंग टाइप रहेंगी। पहली क्या कि हम यहाँ पे एक लॉन्ग ट्रेड लेंगे जो कि अभी फोर आवर चार्ट के अंदर हमें दिख रहा है, क्योंकि नीचे से क्रॉस ओवर आ चुका है और फोर आवर के अंदर यहाँ पे मार्केट ऊपर जाने की चांसेस दिख रहे हैं। तो एक लॉन्ग ट्रेड होगी बिटकॉइन की तरह मेरी, यहाँ पे आप लॉन्ग कर सकते हो बिटकॉइन को इस एरिया के अंदर जहाँ पे अभी प्राइस चल रहा है, एंड आपका स्टॉप लॉस जो रहेगा वो twenty three thousand seven hundred dollar पे रहेगा यहाँ पे स्टॉप लॉस। ठीक है, सिंपल सा ये लॉन्ग ट्रेड हो गया, जहाँ पे इस टाइप से आपको ये लॉन्ग ट्रेड देखने को मिलेगी। अगर मैं यहाँ पर ड्रॉ करके आपको दिखाऊँ, यहाँ से आपको पोजीशन ओपन करनी है करंट प्राइस से, स्टॉप लॉस आ गया आपका यहाँ पे ऑलमोस्ट थ्री पॉइंट फाइव परसेंट का। अगेन ये टू एक्स से ज़्यादा लिवरेज पर मत लेना, ठीक है, ताकि आपका छः सात परसेंट का ही यहाँ पे लॉस हो। ठीक है, तो नॉर्मल सही आ गया स्टॉप लॉस हमारा। टारगेट यहाँ पे जो आ गया वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ये वाला लेवल रहेगा जो कि अराउंड रहेगा सेवन परसेंट का। तो रिस्क रिवॉर्ड भी आपको यहाँ पे अच्छा मिल जाएगा। ये हमारी लॉन्ग ट्रेड रहेगी आज की बेसिकली जो हम यहाँ पे ले सकते हैं, या फिर बाय ट्रेड हम इसको बोल सकते हैं। दूसरी ट्रेड रहेगी शॉर्ट की। अब शॉर्ट की जो ट्रेड रहेगी वो यहाँ पे रहेगी हमारी। शॉर्ट करने के लिए आप यहाँ पे इथेरियम को देख सकते हो क्योंकि इसका एक अनलॉक भी आना है, तो इथेरियम के अंदर शॉर्ट आप कर सकते हो, बट अभी करंटली लेवल से नहीं करनी। कोई यहाँ पे रेड कैंडल बनती है या प्राइस ऊपर वाले लेवल पे जाकर रेड कैंडल बनाता है तब शॉर्ट करना है, वो मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर बता दूंगा कि शॉर्ट कब करना है। फिलहाल के लिए सिर्फ एक लॉन्ग ट्रेड है बिटकॉइन के अंदर जो यहाँ पे मैंने आपको अपडेट कर दिया है। होपफुली काफी लोगों ने ये ट्रेड पहले भी ले लिया होगा क्योंकि टेलीग्राम के ऊपर ऑलरेडी मैं सब चीज डालता रहता हूँ, बता ही दिया था मैंने वहाँ पे। अगर आपने लिया था तो आप प्रॉफिट में सम पे हो गए। तो ऑल ओवर मैं बोल सकता हूँ मार्केट से जो इस टाइम पे एक्सपेक्टेशन है, चाहे क्रिप्टो मार्केट हो या यूएस मार्केट हो, कि शॉर्ट टर्म में एक पंप हमें देखने को मिलेगा जिससे हमें फायदा उठाना है पंप से, बट लॉन्ग टर्म में क्योंकि डंप देखने को मिल सकता है इसलिए हम लंबा टारगेट लेके यहाँ पे नहीं चलेंगे एंड स्टॉप लॉस जरूर लाएंगे और टू एक्स लेवरेज से ज्यादा यहाँ पे नहीं लेंगे। उसके अलावा बात करते हैं यहाँ पे होल्ड कॉइन्स के बारे में कि किसको शॉर्ट कर सकते हैं, किस तरीके से कर सकते हैं। इथेरियम को हम देखें, इथेरियम अगर इस लेवल रेंज के आसपास जाता है तो वहां पे कोई रेड कैंडल बनाता है तो शॉर्ट करने का मौका मिलेगा। मैटिक कॉइन दोबारा से इस लेवल के ऊपर जाता है, अगर 1.1922 के आसपास जाता है, यहाँ डायरेक्शन कोई कैंडल बनाता है तो शॉर्ट करने का मौका आप देख सकते हो। साथ ही साथ मैटिक के अंदर भी अभी एक शॉर्ट टर्म लॉन्ग बन सकता है या फिर बाय बन सकता है। नेक्स्ट आता है सोलाना। सोलाना के अंदर भी जो लेवल इस टाइम पे है, अगर यहाँ पे कोई रेड कैंडल बनती है, डायरेक्शन आता है तो शॉर्ट हम जा, करने जा सकते हैं। और हेज हमारा इसके लिए रहेगा एक कि बिटकॉइन के अंदर लॉन्ग कर दिया और सोलाना के अंदर हमने शॉर्ट कर लिया। नेक्स्ट है यहाँ पे सी एफ एक्स कॉइन जो काफी पंप करा था अभी रिसेंटली, अगर ये भी यहाँ पे बेसिकली इस रेंज के ऊपर जाता है तो यहाँ से शॉर्ट करा जा सकता है। फिलहाल इसके अंदर भी लॉन्ग ट्रेड सेम बन रही है जो कि आप ले सकते हो स्टॉप लॉस के साथ अगर आप इंटरेस्टेड हो तो।
बट अगेन इन सब में से सिर्फ एक लॉन्ग ट्रेड लेना है अभी, वो भी सिर्फ शॉर्ट टर्म के लिए। एंड जो शॉर्ट ट्रेड हमारी रहेगी वो हम रहेंगे रिजेक्शन के ऊपर, एक भी रेड कैंडल बनेगी तो वो आप चाहे गाला के अंदर लो या किसी और कॉइन के अंदर लो, रिजेक्शन के ऊपर वो शॉर्ट ट्रेड हमें लेनी होगी। उसके अलावा स्पॉट के अंदर जो मेरी बाइंग है वो यहाँ पे लाइट कॉइन के अंदर मैं करूँगा। बेसिकली लाइट कॉइन अगर यहाँ पे सेवेंटी वन डॉलर पर आता है, सिक्सटी फाइव डॉलर पर आता है, तो मैं उसको स्पॉट के अंदर बाय करूँगा। पहले भी मैंने बाय करा था जो अभी प्रॉफिट में चल रहा है। इसको मैं देख रहा हूँ हाल्विंग के हिसाब से आने वाले छः महीने के लिए, तो आप उसको देखते हुए लाइट कॉइन को एकुमुलेट कर सकते हो फिलहाल के लिए। बाकी यहाँ पे फियर और ग्रीड न्यूट्रल है, फिफ्टी टू के ऊपर है, तो ज़्यादातर चांसेस बन रहे हैं जो एक्सपेक्टेशन मैं लेके चल रहा हूँ कि एक शॉर्ट टर्म पंप, देन उसके बाद शायद हमें डंप देखने को मिले, शायद वो होता हमें मार्केट के अंदर दिख जाए। बाकी मेरी लॉन्ग पोजीशन यहाँ पे ओपन है, जिसको आप चाहो तो कॉपी कर सकते हो। और अपडेट्स के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो ताकि आपको टाइमली यहाँ पे ट्रेड मिल जाए और आप प्रॉफिट वहाँ पे बना पाओ। आज की वीडियो में यही अपडेट था फिलहाल। आपका कोई क्वेश्चन हो कमेंट्स के अंदर लिख देना, किसी कॉइन का एनालिसिस चाहिए हो वो भी लिख सकते हो। नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।